यानी 21 जून को होने वाले सूरिग रहन को लेकर की इंडिया न्यूज में लखनाओ के भगवत अचारे पंडित ग्यानेश तुरिपाथिये सा खायस बात किया जुस्नों उन्होंने बताया साल 2020 में 100 साल बाद इस तरह का सूरिग रहन पड़ रहा है और नकाल में ये सूरिग रहन के सरह से प्रभाब डाले गया इसके उन्होंने जानकारी दिखे रहे हैं वर्ष 2020 का पहला सूरिग रहन है ऐसे में इस सूरिग रहन से क्या आसर हुने वाला कितने समय का रहेगा इस पर जानने के लिए बात करने के लिए हम हमारे साथ में भगवता चार ये ग्याने इ मोज़ा तो ये कितने समय वाद ऐसे सूर गर्ण करल elections कुछ поговор और वैसे तो ये सदियों में सौ अर्श के बाद अगर कुछ रहन27 के आधा पर देखा जा तो यहero 2020 में भी ऐसी इस्तिती में पढ़ा था और यह में 2020 से पढ़ रहा है कि यह जो सूर गराण है यह प्रम खुरूब से अगर देखा जा तो यह भारत में पूंटे रही होगा जादे पूंटे और सूर गराण जो होते हैं और वह द्रिश्य नहीं होते हैं पर यह पूर्ट एद्रश होगा इसका काल सनिवार रात सारे दस बजे से सूतक लग जाएगा रविवार को सुबह नौ बोज करके 15 मिनिट पर कुछ लोगों ने कहा और कुछ लोगों के आधार पर यहां के आधार पर जो हमारा ये अंचल चेत्र है अवद चेत्र है यहां पर दस ब करके यह दवाएं ले सकते हैं दूदित्यात बोजन प्रशाद ले सकते हैं बाकी लोगों के लिए इसमें वर्जित है भोजन बर्जित है यात्रा बर्जित है और इसमें किसी तरह की पूजा पाठ घरिर्टेर भी देवी देवताओं का इस पर समंदिर में जाना यह सब ब तिशेस करके जो गर्व होती महलाएं हैं उनको इसनी निकलना चाहिए क्योंकि जो गर्व के बालक होते हैं उनके अंग विकल्हांलता की इस्तित्म शत्तित्तमें आने के तो बच्छा विकलांग होता है ऐसा सास्त्रों के आदार पर बताया गया जैसे कि अगर हम प्रभाव की बात करें इस समय पूरे देश में कुरूना कायल चलना है तो ऐसे में क्या प्रभाव डालेगा देश की जो परसितियां उन पर ये सूरग्राण क्या असर करने वाला है वैसे ये महामारी जो चल रही है परोना इस सूरग्राण से कुछ आठाएं ये लगाई जा सकती है कि बुलत